नमस्कार। देखिए, इस वीडियो में मैं आपको Geometric design के 49 MCQs कराऊंगा। ये Highway Engineering का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। AE और JE के एग्ज़ाम में इससे खास तौर पर सवाल पूछे जाते हैं। First question, for the preparation of highways longitudinal sections are required, cross sections are required, या फिर बोथ, या फिर कोई नहीं। देखिए, क्रॉस सेक्शन तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितने भी हम क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स पढ़ते हैं, कैरिज वे, शोल्डर, कर्व वगैरह, वो सब हम क्रॉस सेक्शन की मदद से पढ़ते हैं। इसके अलावा जो हम पेवमेंट डिज़ाइन करते हैं जिसमें sub grade, base course, surface course वगैरह आता है, उसमें भी हम क्रॉस सेक्शन यूज़ करते हैं। और लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन की भी ज़रूरत पड़ती है, जैसे हाईवे के अलाइनमेंट के लिए। तो कुल मिलाकर दोनों सेक्शन ज़रूरी होते हैं, इसलिए ऑप्शन सी सही होगा। The camber for hill roads in case of bituminous surfacing is adopted as. देखिए, कैम्बर जो है वो अलग-अलग सड़कों के लिए अलग-अलग वैल्यू प्रोवाइड की गई है आईआरसी के द्वारा, लेकिन दो केस दे रखे हैं, हैवी रेन्स के लिए अलग और लाइट रेन के लिए अलग। क्योंकि ये हिल रोड वाला केस है, यहाँ पे हैवी रेन वाला डेटा हम यूज़ करेंगे। और बिटुमिनस के लिए ये 2% दिया गया है, कंक्रीट के लिए भी सेम डेटा है, तो यहाँ पर तो ऑप्शन ए सही होगा। और इसके अलावा जो डब्ल्यूबीएम या ग्रेवल रोड हैं उनके लिए ये 3% दिया गया है। फिर उसके बाद जो अर्थन रोड है उसके लिए ये 4% दिया गया है। ये जो मैंने आपको 2, 3 और 4 बताया, ये हैवी रेन वाला बताया। What is the maximum super elevation that is fixed by Indian Road Congress for roads in plain and rolling terrain and is snowbound areas taking mixed traffic into consideration? देखिए, मैक्सिमम सुपर एलिवेशन बताना है कुल मिलाकर प्लेन एंड रोलिंग के केस में। तो प्लेन एंड रोलिंग के केस में ये होता है मैक्सिमम 7%। कुल मिलाकर तीन वैल्यूज़ दे रखी हैं, प्लेन और रोलिंग का साथ में है 7%, फिर जो हिली रीजन्स हैं, पहाड़ी क्षेत्र हैं, वहाँ पर 10% है, और जो अर्बन रोड हैं, जो शहरी इलाके हैं, वहाँ पर ये 4% दिया जाता है मैक्सिमम। इस क्वेश्चन में ऑप्शन सी सही होगा, 7%। The ruling minimum radius of the curve for ruling design speed v meter per second, coefficient of friction F, acceleration due to gravity g meter per second square and super elevation E is given by. देखिए, इसमें आपको जो बेसिक फार्मूला है वो ध्यान रखना है, जो कि है E plus F बराबर V square over G R. E super elevation है, F lateral coefficient है, V speed है यहाँ पे, G gravity है और R radius है। अब इस फॉर्मूले से जो लेफ्ट में लिखा हुआ है, इससे अगर आप R निकालेंगे तो आपको अपना ऑप्शन मिल जाएगा इस सवाल में। और साथ के साथ आप इस चीज़ का भी ध्यान रखिए कि ये जो फॉर्मूला है इसमें R तो मीटर में होता ही है, G भी अपनी एसआई यूनिट में होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर में, लेकिन इसमें V metre पर सेकंड में होता है।
और ज़्यादातर सवालों में जो वी होता है वो के एम पी एच में दिया होता है, न्यूमेरिकल की बात हो रही है, तो बार-बार आपको परेशानी ना उठानी पड़े इसलिए इस फॉर्मूले को इस तरह से कन्वर्ट किया गया कि अब आप डायरेक्ट we की वैल्यू के एम पी एच में रखिए और आर की वैल्यू मीटर में ही रखिए और सवाल को सॉल्व करिए। इसको कन्वर्ट किया गया है, तो आगे हम जब भी न्यूमेरिकल करेंगे तो इसको यूज़ करेंगे क्योंकि we generally के एम पी एच में दिया गया होता है। एक चीज़ का और ध्यान रखना है आपको यहाँ पर कि यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है जो मीटर पर सेकंड से के एम पी एच में बदली जा रही है, यहाँ पर फार्मूला बदला जा रहा है, तो आपको चीज़ें थोड़ा सा ऑपोजिट वे में देखने को मिलेंगी। चलिए बता देता हूँ। जैसे आपने देखा होगा मीटर पर सेकंड को के एम पी एच में बदलने के लिए हम 3.6 का मल्टीप्लाई करते हैं, लेकिन इस फॉर्मूले में आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें डिवाइड किया जा रहा है 3.6 के स्क्वायर से। स्क्वायर क्यों आया वो तो खैर बी स्क्वायर की वजह से आया, लेकिन डिवाइड क्यों किया गया क्योंकि ये फॉर्मूला डिज़ाइन किया जा रहा है ताकि जब आप इसमें यहाँ पर वी की जगह पे के एम पी एच वाली वैल्यू रखें तो वो अपने आप मीटर पर सेकंड में बदल जाए और बाकी चीज़ें तो आप मीटर में ही रखेंगे। ऑल राइट, तो जो लेफ्ट में लिखा था वहाँ से आप आर निकालेंगे तो ये सी जैसा दिख जाएगा। Camber in the road is provided for counteracting the centrifugal force, effective drainage, option B बिल्कुल सही है, इफेक्टिव ड्रेनेज के लिए हम यूज़ करते हैं ताकि बरसात का पानी इधर उधर नालियों में चला जाए। The centrifugal force on a car moving a horizontal curve is proportional to. देखिए सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो हम ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से पढ़ते आ रहे हैं, जो जिसको हम एम वी स्क्वायर से पढ़ते हैं ओवर आर, चाहे तो आप इससे निकाल सकते हैं। इसमें आपको जो मास है उसको बदल देना है वेट और ग्रेविटी में, जो कि इनका रिलेशन होता है आपस में। तो मास को जब आप हटाएंगे यहाँ से तो यह एम की जगह पे आप डब्ल्यू ओवर जी रख देंगे, जो इनका रिलेशन होता है आपस में, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपको यहाँ पे दिख जाएगा सही, W V square over G R. इसके अलावा जो हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट से पूछा गया है ये सवाल बेसिकली, जिसमें रेडियस ऑफ हॉरिजॉन्टल कर्व वाला टॉपिक है, तो उसमें जो सेंट्रीफ्यूगल रेशियो होता है वो होता है P by W over V square over G R, ठीक है। इसमें से अगर आप पी को एक तरफ करेंगे तो पी को एलिमिनेट करेंगे तो W V square over G R मिल जाएगा यहाँ से, ठीक है। इसी को हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। In plains the minimum length of transition curve is. अब देखिए ट्रांजिशन कर्व का इसके दो फॉर्मूले हैं बेसिकली, प्लेन और रोलिंग टेरेन के लिए अलग से है एक, और स्टीप और हिली टेरेन के लिए अलग से है।
फॉर्मूले काफ़ी सिंपल हैं। प्लेन और रोलिंग टेरेन का जो है वो 2.7 वी स्क्वायर ओवर आर है और स्टीप और हिली का है V square over R. Simple फॉर्मूले हैं, वी इस वी इनमें के एम पी एच में रखना है दोनों में और आर तो मीटर में ही रखेंगे। इन केस आपको मीटर पर सेकंड वाला यूज़ करना हो तो इनको आप देख सकते हैं, लेकिन ज़रूरी फॉर्मूले यही हैं जो मैंने पहले हाईलाइट किए। इसमें आपको प्लेन एंड रोलिंग टेरेन का पूछा है तो 2.7 वी स्क्वायर ओवर आर हो जाएगा। वी स्पीड है और R radius. The shift of the transition curve of radius 300 metre and length 48 metre is. देखिए शिफ्ट ऑफ ट्रांजिशन कर्व का फॉर्मूला होता है L square over 24 R. L length है जो कि 48 मीटर दे रखी है और आर रेडियस है 300 मीटर। एल की जगह आप 48 पुट करेंगे, वहाँ पर 300 निकल के आ जाएगा 0.32 मीटर में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। The stopping sight distance depends upon total reaction time of driver, speed of the vehicle, efficiency of brake या फिर सारे ऑप्शन। देखिए जो स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस है ये दो चीज़ों से मिलकर बनती है, एक है इसमें लैग डिस्टेंस और दूसरी है ब्रेकिंग डिस्टेंस। लैग डिस्टेंस में v इंटू टी किया जाता है, यानी कि गाड़ी की स्पीड और ड्राइवर का रिएक्शन टाइम। तो ए और बी तो सही हो गए। इसके अलावा जो ब्रेकिंग डिस्टेंस है उसमें वैसे तो फ्रिक्शनल कोफिशिएंट, वेलोसिटी वगैरह चीज़ें आती हैं, लेकिन उसमें एफिशिएंसी ऑफ ब्रेक भी आती है। तो तीनों ऑप्शन कुल मिलाकर सही हैं यहाँ पर, इसलिए ऑप्शन डी सही होगा। और ये जो अभी चीज़ें बोली गई इनको डिटेल में आगे क्वेश्चन नंबर 14 में डिस्कस किया जाएगा। The absolute minimum radius of curve for sail operation for a speed of 110 kmph is. देखिए ये क्वेश्चन जो है उसी फॉर्मूले से है जिसकी बात अभी हमने पहले करी थी सुपर एलिवेशन का, E plus F is equals to V square over G R. लेकिन यहाँ पर आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। पहली चीज़ तो ये कि जो स्पीड है वो के एम पी एच में दे रखी है, तो फॉर्मूला आप दूसरा वाला यूज़ करेंगे, ई प्लस एफ बराबर V square over one twenty seven R. और दूसरी चीज़ का ध्यान ये रखेंगे कि क्योंकि ये एब्सोल्यूट मिनिमम रेडियस का केस है तो इसमें जो ई है वो 7% कंसीडर किया जाएगा। ऑल राइट, तो अब आ जाएगी आप यहाँ पे सॉल्यूशन पे। तो ई तो 7% होगा, 0.07 हो जाएगा। जो फ्रिक्शनल कोफिशिएंट है, सॉरी जो लेटरल कोफिशिएंट होता है इसमें वो 0.15 लिया जाएगा। ये इतना ही होता है, अगर ना दिया हो तो आप ये इतना ले सकते हैं। उसके बाद v की जगह 110 रखेंगे और r को कैलकुलेट कर देंगे, जैसा कि आप इस वक्त स्क्रीन पे देख सकते हैं। R आ जाएगा 433 मीटर। मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा B।
What is the psychological widening of a pavement on horizontal curve of radius 230 metre for ruling speed of 80 K M P H? देखिए एक्स्ट्रा वाइडनिंग जब हम करते हैं कैरिज वे में, सेफ्टी पर्पज़ के लिए करते हैं बेसिकली, तो इसका जो बेसिक फार्मूला है वो है मैकेनिकल वाइडनिंग और साइकोलॉजिकल वाइडनिंग को ऐड करके मिलता है। डब्ल्यू ई बराबर हो जाता है N L square over two R plus V over nine point five root R. क्योंकि यहाँ पर साइकोलॉजिकल वाइडनिंग का क्वेश्चन है तो हम सिर्फ उसका फॉर्मूला यूज़ करेंगे, यानी सिर्फ ये वाला यूज़ करेंगे। वी और आर हमें दे रखा है, वी इसमें के एम पी एच में ही रखा जाता है, फॉर्मूला कुछ इस तरह से बनाया गया है। तो सॉल्व करके डब्ल्यू पी की वैल्यू आएगी point five five five, option B यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। Pick up the incorrect statement from the following. Incorrect बताना है। The width of the right way, the width of the right of way is decided to accommodate formation width, side slope, horizontal curve, vertical curve. देखिए यहाँ पर आपको इनकरेक्ट बताना है, तो राइट ऑफ वे जो है उसकी जो विड्थ है वो असल में किस चीज़ के लिए ज़रूरी नहीं है। नहीं क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि इनकरेक्ट बताना है। तो राइट ऑफ वे का ए, बी और सी से बिल्कुल मतलब है, लेकिन वर्टिकल कर्व से उसका मतलब नहीं है क्योंकि उसमें हॉरिजॉन्टल में आती हैं चीज़ें सारी। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा जो कि इनकरेक्ट है इस स्टेटमेंट के लिए। What is the value of lateral coefficient of the friction as per I R C? Lateral coefficient जिसकी ज़रूरत हम हमें सुपर एलिवेशन में पड़ती है पॉइंट वन फाइव, ठीक है। Calculate the safe stopping sight distance in meter for the descending gradient of 3% for a design speed of 80 kmph. Take coefficient of friction as 0.35 and total reaction time as 2 second. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें आप एक तो ये ध्यान रखिए कि जो आपको ये डेटा दे रखा है ये और ये, ये अगर ना भी दे रखा हो तो फ्रिक्शनल कोफिशिएंट तो आप इतना ही लेते हैं, और जो रिएक्शन टाइम है वो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस में 2.5 सेकेंड लिया जाता है। इस क्वेश्चन में हम 2 सेकेंड लेंगे क्योंकि इतना ही हमें दे रखा है। इसके अलावा क्योंकि इसमें ग्रेडियंट का केस है, डिसेंडिंग ग्रेडियंट का, तो हम जो इसका फर्दर लास्ट फॉर्मूला निकल के आता है उसे यूज़ करेंगे। अब आप सॉल्यूशन पे आ जाइए। देखिए सॉल्यूशन पे आने से पहले आप फॉर्मूले समझ लीजिए। एसएसडी जो निकाला जाता है वो लैग डिस्टेंस और ब्रेकिंग डिस्टेंस के सबमिशन से निकाला जाता है। इसका बेसिक फॉर्मूला होता है V T plus V square over two G mu.
और ये बेसिक है, इसमें v जो है मीटर पर सेकंड में होता है, लेकिन जनरली v के एम पी एच में होने की वजह से हम इसको कन्वर्ट करते हैं, फिर हमें नया फॉर्मूला मिलता है point two seven eight V T plus V square over two hundred fifty four mu. अब यहाँ पे हमने g की वैल्यू पुट कर दी है। अब इसके अलावा जब ग्रेडियंट का केस हो, ये तो हम जो फॉर्मूले पढ़ते हैं ये हम सीधी रोड के लिए पढ़ते हैं जहाँ पे कोई उतार चढ़ाव ना हो, लेकिन जब असेंडिंग और डिसेंडिंग ग्रेडियंट का केस आए तो तब हम वहाँ पे प्लस माइनस एन परसेंट कर देते हैं। प्लस करेंगे असेंडिंग के केस में, माइनस करेंगे डिसेंडिंग के केस में, ठीक है। असेंडिंग के केस में प्लस हम इसलिए करते हैं क्योंकि ये डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, तो यहाँ प्लस होगा तो वैल्यू बढ़ेगी और ब्रेकिंग, ब्रेकिंग डिस्टेंस कम होगी, और कम ही होगी ब्रेकिंग डिस्टेंस जब हम चढ़ाई पे चढ़ रहे होंगे, ऑब्वियस सी बात है। और फिर इसके अलावा जो डिसेंडिंग वाला केस में उसमें हम माइनस लेंगे यहाँ पे, फिर ये वैल्यू बढ़ेगी ब्रेकिंग डिस्टेंस की, और ऑब्वियस सी बात है ढलान वाले केस में वो ज़्यादा होगी, ज़्यादा टाइम लगेगा ब्रेक लगाने में, ठीक है। ऑल राइट, तो अब हमें फाइनल ये फार्मूला यूज़ करना है लास्ट वाला, तो इसमें v और t तो हम 80 और 2 करेंगे यूज़, और n की जगह पॉइंट जीरो थ्री रखेंगे क्योंकि थ्री परसेंट दे रखा था, ये फ्रिक्शनल कोफिशिएंट है यहाँ पे पॉइंट जीरो थ्री, बाकी तो सब फॉर्मूले में थी वैल्यूज़। ये कैलकुलेट करके आ जाएगा one hundred twenty three point two two metre, ये मिल जाएगा आपको ऑप्शन बी में। All right, what will be the shift of transition curve if the length of transition curve is 80 meter and radius 300 meter? इसका फॉर्मूला मैंने अभी आपको बताया था, शिफ्ट ऑफ ट्रांजिशन कर्व बराबर होगा L square over twenty four R. Values put करके आप निकाल सकते हैं, ये आ जाएगा point eight nine metre. Cross slope given to the pavement for safe drainage of water is, cross slope जो दिया जाता है पेमेंट में ताकि ड्रेनेज अच्छे से हो, तो वो कैम्बर ही तो होता है, जिसकी बात पहले भी करी थी। Calculate the safe stopping sight distance for a design speed of 60 kmph for two-way traffic on a single lane road. The reaction time of driver is 2.5 second. Stopping sight distance <clears throat> निकालनी है और फॉर्मूला यूज़ करेंगे यहाँ पे वही वाला जिसमें हम वैल्यू डायरेक्ट के एम पी एच में रख सकें। इसमें कोई ग्रेडियंट का केस नहीं है तो सिंपल ये यूज़ होगा म्यू तक। पूरा हम सॉल्व करके इसको निकाल लेंगे 82 मीटर। अब क्योंकि यहाँ पर देखिए, क्योंकि क्वेश्चन में यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, two way traffic on a single lane road, ये इस क्वेश्चन के कीवर्ड हैं। जब सिंगल लेन रोड हो यानी एक ही लेन हो उसमें और टू वे ट्रैफिक हो जिसमें गाड़ियाँ आ भी रही हैं जा भी रही हैं, तो उस केस में स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस की वैल्यू डबल कर दी जाती है।
एक तो एक के लिए हो गई, डबल दूसरे के लिए कर दी जाती है, क्योंकि दोनों ड्राइवर रिस्पॉन्सिबल हैं वहाँ पे, ताकि कोलिजन ना हो। तो जल्दबाजी में ऑप्शन ए पे क्लिक मत करना, ये वैल्यू डबल होगी और तब ये बन जाएगी 164। ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। Which instrument is use for the measurement of longitudinal coefficient of friction? Bump integrator को यूज़ करते हैं और साथ में रफोमीटर भी होती है, एक छोटी सी डिवाइस, तो कुल मिलाकर दोनों यूज़ होंगे इसमें। ऑप्शन बी इसका सही होगा। The intermediate sight distance is equal to, तो इसका अगर हम डिटेल पढ़ें तो कुल मिलाकर नतीजा यही निकल के आता है कि स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस का डबल इसको कंसीडर किया जाना चाहिए, twice of S S D. Which of the following as correct values, which of the following is correct values for coefficient of lateral and longitudinal friction? तो लेटरल का भी मैंने एक अलग से आपको क्वेश्चन करवाया था जिसमें पॉइंट वन फाइव था, तो ऑप्शन बी ही यहाँ पे सही है। देखिए यहाँ पे तो ऑप्शन काफ़ी आपको सही दिख रहे हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है, जैसे ऑप्शन डी भी यहाँ पे कुछ बच्चे सही कर देते हैं, क्योंकि इसमें लेटरल पहले पूछा है तो उसका पहले होगा, रेस्पेक्टिवली वाला केस है, लॉन्गिट्यूडनल का बाद में होगा, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा। वीडियो आपको अगर पसंद आ रहा है तो आपको इसको लाइक करना है, तो लाइक कर दीजिए अभी इसे। The ruling design speed on a curve is 100 kmph and the super elevation on the curve is 7%. Calculate the ruling design radius of the curve. Take coefficient of lateral friction 0.15. कितना आसान सवाल है, अब सब वैल्यू आपको दे दिए यहाँ पे। बेसिक फार्मूला आप यूज़ करेंगे 127 आर वाला, क्योंकि वी इसमें के एम पी एच में दे रखा है, ई भी 7% दे रखा है, ना भी दिया होता तो आप उतना ही कंसीडर करते, मिनिमम रेडियस का केस था, तो इसमें आर आ जाएगा thirty five, sorry three fifty seven तक आ रहा था तो 358 हो जाएगा यहाँ पे। Motor vehicle act was enacted in, तो देखिए ये जो एक्ट है ये इन ऑप्शन के हिसाब से तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, क्योंकि उस दौरान ये दोबारा पब्लिश किया गया था, सबसे पहले ये 1914 में आया था, और इसके अलावा लेटेस्ट जो है ये 1988 में रिवाइज किया गया है, तो इस वैल्यू को भी आपको ध्यान रखना है, इस डेट, इस ईयर को भी, क्योंकि ये लेटेस्ट है, यहाँ से भी पूछा जा सकता है। आईआरसी एग्जिस्टेंस में कब आया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, 1934 में, 1934 में आया था, ऑप्शन बी सही होगा। The sequence of road stage of survey in a highway alignment is, तो सीक्वेंस आपको बताना है और ऑप्शन में जो चीज़ें दे रखी हैं वो रिकॉनेसेंस है, मैप स्टडी है, प्रीलिमिनरी सर्वे है और डिटेल्ड सर्वे है। देखिए सबसे पहले तो मैप की स्टडी की जाती है, क्योंकि रिकॉनेसेंस तब किया जाता है वहाँ पे जाके परीक्षण करना, तो सबसे पहले मैप स्टडी है, फिर रिकॉनेसेंस है, और उसके बाद प्रिलिमिनरी सर्वे पहले होगा, तब होगा डिटेल्ड सर्वे। तो ऑप्शन सी यहाँ पे सबसे सही है।
A median is also called as, देखिए मीडियन जो है बीच में प्रोवाइड किया जाता है दोनों साइड के बीच में सड़क में, उसको हम ट्रैफिक सेपरेटर भी बोलते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। The minimum shoulder width recommended by IRC is, shoulder की विड्थ कम से कम ढाई मीटर होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए। शोल्डर क्या होता है, जो हम साइड में प्रोवाइड करते हैं, वो एक वो कैरिज वे का ही हिस्सा होता है, लेकिन वो अलग से प्रोवाइड किया जाता है ताकि हम वहाँ पे गाड़ियाँ रोक सकें। The road connecting capitals of state is known as, तो कौन सा हाईवे होगा वो जो कैपिटल्स को कनेक्ट करेगा। मान लीजिए देहरादून से लखनऊ जाने की बात हो रही है तो डेफिनेटली वो एक नेशनल हाईवे होगा, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना कब लॉन्च हुई थी? 2000 में हुई थी। हाईवे से रिलेटेड क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। Main function of median is to separate the opposite stream of traffic, ये तो होता ही है बिल्कुल। To minimise the headlight glare, अब देखिए जाने वाली गाड़ियाँ एक तरफ और आने वाली दूसरी तरफ होंगी तो कम होगा लाइट ग्लेयर वहाँ पे। To provide space for safe operation of crossing and turning vehicle at intersection, अब मीडियन की मदद से इंटरसेक्शन पे काफ़ी मदद मिलती है गाड़ियों को क्रॉस करने में और टर्न करने में, इसको आप प्रैक्टिकली देख सकते हैं। तो सारे ऑप्शन सही हैं, ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। The cross slope for highway shoulder is generally kept, तो क्रॉस स्लोप जो है वो ऑप्शन में पेवमेंट सरफेस की बात की जा रही है कि उसके बराबर रखा जाता है या उससे फ्लैटर या उससे स्टीपर। तो ध्यान रखिए शोल्डर के लिए जो स्लोप दिया जाएगा वो स्टीपर होगा, ज़्यादा ढलान होगी उसमें। अगर ये मान लीजिए ये कैरिज वे का स्लोप है तो शोल्डर का स्लोप थोड़ा ज़्यादा दिया जाएगा, ज़्यादा स्टीपर होगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। कितना स्टीपर होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आगे है। Geometric design standards for Indian roads is formulated by IRC ही देता है हमें सारे स्टैंडर्ड, बी सही हो जाएगा। यही वो क्वेश्चन है जिसकी बात अभी करी थी कि which of the following is the correct statement for the cross slope of the shoulder. तो शोल्डर का जो क्रॉस स्लोप है वो पॉइंट फाइव परसेंट स्टीपर रखा जाता है than the cross slope of pavement, option C. The head of the public work department of any Indian state is, तो हेड जो होते हैं वो स्टेट के हेड होते हैं चीफ इंजीनियर। फिर अगर हम जनरल सीक्वेंस को फॉलो करें तो उनके अंडर में आते हैं सुपरिटेंडिंग इंजीनियर, फिर आते हैं एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, फिर आते हैं असिस्टेंट और फिर आते हैं junior engineer. बीच में कुछ और भी हो सकते हैं लेकिन मैंने जनरल सीक्वेंस की बात करी। The width of different roads as recommended in Nagpur plan by the IRC for hilly region is, Nagpur road plan के अकॉर्डिंग ये कहा गया था कि नेशनल हाईवेज़ की जो लेंथ है वो सेम रखी जाएगी हिली रीजन में भी।
The value of the camber recommended for cement concrete road in area for heavy rainfall is. देखिए जो क्वेश्चन नंबर टू था उसमें बिटुमिनस रोड का पूछा गया था, इसमें सीमेंट कंक्रीट का है। वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि सेम डेटा होता है दोनों के लिए, हैवी का भी उनका सेम डेटा होता है और लाइट रेनफॉल का भी सेम होता है। तो जो उसका टू परसेंट था वही यहाँ पे आंसर होगा, लेकिन यहाँ पे आपको आंसर जो है वन इन एन की फॉर्म में करना है, तो इस केस में वन इन फिफ्टी हो जाएगा। और इसको निकालने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं कि वन इन जो एन होता है यहाँ पे, वो उसमें आप क्या करेंगे, हंड्रेड लिखेंगे और उसको डिवाइड कर देंगे उस पर्टिकुलर नंबर से जो वहाँ पे दे रखा हो। तो यहाँ पे टू है तो टू से कर देंगे, कहीं पे फोर होगा तो फोर से कर देंगे। तो इस पर्टिकुलर केस में आंसर तो हो जाएगा डी, वन इन फिफ्टी। मान लीजिए फाइव परसेंट होता तब आप फाइव से डिवाइड करते तब हो जाता वन इन ट्वेंटी। ठीक है, ये मैंने तरीका बताया आपको निकालने का। The slope of the join line joining the crown and edge of the road surface is known as. तो स्लोप, स्लोप क्या होता है, कैम्बर ही होता है, लेकिन कैम्बर के और भी नाम होते हैं, उसको क्रॉस स्लोप तो बोलते ही हैं, अभी हमने देख ही लिया। इसके अलावा क्रॉस फॉल भी बोलते हैं उसे। तीनों सही हैं, इसलिए ऑप्शन डी सही होगा, any of the above. Right of way is the summation of the width of. तो राइट ऑफ वे किन किन चीज़ों से बनता है, कैरिज वे आता है उसमें, शोल्डर आता है, रोड मार्जिन भी आते हैं, इन्हीं तीनों की, तीनों का जिक्र है यहाँ पे, तीनों आते हैं। A portion of the roadway contiguous with the travelled way and is intended for accommodation of stopped vehicle is called as. देखिए कंटिग्यूअस लिखा हुआ है और इसका मतलब है कि जो उससे जुड़ा हुआ है, और फिर दूसरी चीज़ लिखी हुई है कि गाड़ियाँ रोकने के लिए जो इंटेंट किया गया हो, तो शोल्डर ही तो होता है जिसकी बात अभी हमने पहले करी थी, शोल्डर ही जुड़ा होता है मेन कैरिज वे से और उसमें गाड़ियाँ रोकी जाती हैं, तो ऑप्शन सी सही होगा। Division of Indian roads into four classes as national highway, state highway, district roads and village roads was proposed by. किस में प्रपोज की गई थी? नागपुर रोड प्लान में ऐसा बोला गया था कि इंडिया में जितनी भी सड़कें होंगी उनको चार क्लासेस में बांटा जाएगा। The road development plan for India for the period of 1981 to 2001 is also known as. तो देखिए टाइम पीरियड थे, तीन प्लान बनाए गए थे, तीनों का जिक्र कर लेते हैं। नागपुर रोड प्लान था 1943 से 1963 तक। अब ये सारे प्लान 20-20 साल के लिए प्लान किए गए थे, लेकिन नागपुर वाला दो साल पहले कंप्लीट हो गया था, तो इसलिए बॉम्बे वाला 1961 से ही शुरू कर दिया गया था। वो 1981 तक चला और फिर लखनऊ वाला 81 से 2001 तक। तो यहाँ पे आपको लास्ट वाला पूछा गया है, वो लखनऊ प्लान हो जाएगा। वीडियो आपको ये वैल्यूएबल लग रही हो अगर, तो आ, इसको आपको शेयर करना है अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में जहाँ पर आपके Civil Engineering के फ्रेंड्स हों।
In a highway as ascending gradient of 1 in 100 meets with a descending gradient of 1 in 80, determine the deviation angle. देखिए डेविएशन एंगल कैपिटल एन से दिखाते हैं और इसको कैलकुलेट करते हैं N one minus N two से। मॉड भी लगता है इसमें क्योंकि ओवरऑल वैल्यू हम पॉजिटिव लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको वैल्यूज़ पुट करनी है, ध्यान यह रखना है कि असेंडिंग को हम पॉजिटिव लेंगे, डिसेंडिंग को नेगेटिव लेंगे। तो वन इन हंड्रेड को पॉजिटिव लेंगे, माइनस फॉर्मूले में होता है, फिर डिसेंडिंग को नेगेटिव लेंगे तो वन इन एट्टी हो जाएगा। इसको आप सॉल्व करेंगे और अगर ये वैल्यू नेगेटिव आती है तो तब इसको पॉजिटिव कंसीडर कर लेंगे बिकॉज ऑफ मॉड, तो तब जो आपको आंसर मिलेगा वो मिल जाएगा nine by four hundred. All the specifications for highway planning and design are given by IRC. यही क्वेश्चन पहले भी ऐड किया गया लेकिन यहाँ पर दूसरे तरीके से है। The longitudinal coefficient of friction on highway for calculation of stopping distance in geometric design is. देखिए जिस लॉन्गिट्यूडनल कोफिशिएंट की बात हमने करी 0.35, उसकी एग्जैक्ट जो रेंज है वो 0.35 से लेके 0.40 तक होती है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। Extra widening of pavement provides because of off tracking is known as. दो तरह की वाइडनिंग हम प्रोवाइड करते हैं, तो जो ऑफ ट्रैकिंग की वजह से करते हैं वो मैकेनिकल वाइडनिंग होती है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और साइकोलॉजिकल तो नाम से ही पता लग रहा है, साइकोलॉजिकल वाइडनिंग होती है वो, ताकि साइकोलॉजिकली सेव करे driver. The raising of outer edge of pavement with respect to inner edge is known as super elevation. For stopping sight distance the eye level should be at. देखिए स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस में जो ड्राइवर का आई लेवल है वो तो 1.2 मीटर में होना चाहिए और जो सामने ऑब्जेक्ट है वो 0.15 मीटर हाइट का कंसीडर किया जाना चाहिए। ठीक है, दोनों वैल्यूज इंपॉर्टेंट है। The radius of a horizontal circular curve is 100 meter. The design speed is 50 kmph and design coefficient of lateral friction is 0.15. Determine the rate of super elevation to be provided if full lateral friction is assumed to develop. ठीक है, यहाँ पर देखिए आपको जो सुपर एलिवेशन है वो वन इन एन की फॉर्म में बताना है, तो पहले आप ई को निकाल लीजिए और फिर उसको कन्वर्ट कर देना। फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे वन ट्वेंटी सेवन आर वाला, यहाँ से ई निकल जाएगा 4.7%। अब इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत तो है नहीं। इसके बाद जो ई की वैल्यू है उसको वन इन एन की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो मैंने आपको बताया था 100 को डिवाइड कर देना उस पर्टिकुलर नंबर से, जैसा कि यहाँ पे किया है, तो 21.27 आ गया है। 1 को आपको नहीं छेड़ना है, जो न्यूमरेटर में 1 लिखा हुआ है 1 को 1 ही रखना है, तो ई हो जाएगा यहाँ पे 1 इन 21.27, ऑप्शन ए।
The length of wheel base in extra widening taken as, देखिए एक्स्ट्रा वाइडनिंग में अगर एल दे रखा हो तो ठीक है, ये मैकेनिकल वाइडनिंग में आता है एल, और अगर नहीं दे रखा हो तो वहाँ पे हम 6 मीटर कंसीडर करते हैं अप्रॉक्सीमेट। ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। ये थे आपके 49 MCQs। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।